हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका SSC CONSTABLE GD 2018, जहां ये भर्ती 21 जनवरी को परिणाम निकलता है। बहुत सारे हमारे साथी ऐसे हैं जिनके लिए खुशियों का पैगाम आया और बहुत सारे हमारे साथी ऐसे भी हैं जिनको मायूसी मिली, हताश हो गए क्योंकि ओवर एज हो गए, कोई आगे चांस नहीं बचा। अब देखिए हम बात करते हैं कि क्या इसमें हो सकता है। All medical fit candidate joining का एक बहुत बड़ा जो है प्रोपेगेंडा, जिसको हम कहेंगे कि कुछ लोगों ने ये प्रोपेगेंडा शुरू किया ऑल मेडिकल फिट ज्वाइनिंग दो, और जिन्होंने शुरू किया था उनको भी एक्चुअली ये पता है, सब कुछ जानते हुए उन्होंने ये किया और बहकाने की कोशिश की कैंडिडेट्स को कि all medical fit candidate joining दो, जबकि ये संभव नहीं है किसी भी स्थिति में। संभव सिर्फ एक ही स्थिति में ये संभव है कि माननीय गृह मंत्री जी जो इसको अप्रूव कर देते हैं। लेकिन ऐसा देखिए दोस्तों, फोर्स में हमने नहीं देखा कि कभी ऐसा हुआ हो। हमारे देश में यहाँ तक कि आईपीएस के भी पद खाली हैं, इंडियन पुलिस सर्विस उसकी भी वैकेंसी खाली है, पद खाली हैं। आर्मी में बहुत सारे पद खाली हैं, आर्मी में ऑफिसर्स की वैकेंसी खाली है, सीएपीएफ में ऑफिसर्स की वैकेंसी खाली हैं, लेकिन वो पद एक साथ कभी नहीं भरे जा सकते, उसके लिए स्पेशल ड्राइव चलते हैं वो वैकेंसी फिल करने के। अब देखिए दोस्तों, मुझे पता है कि बहुत सारे हमारे साथी जो हैं उनको बड़ा बुरा लगता है ये बात कि ऑल मेडिकल फिट ज्वाइनिंग का हम विरोध क्यों कर रहे हैं। हम विरोध नहीं कर रहे हैं, हम आपको हक की बात, बात बता रहे हैं, आपको कानूनी बात बता रहे हैं। क्या इसमें हो सकता है, वेटिंग हो जाता है तो भी हमारे पच्चीस हज़ार साथी ऐसे हैं जिनको फ़ायदा हो जाएगा। और वेटिंग का ही मैं आपको इसमें एक पॉइंट दिखाने जा रहा हूं। मैं देखिए ये बीएसएफ का जो है, BSF headquarter Tripura frontier BSF Sal Bagan, इसका ये लेटर है, लेटर नहीं इसको ऑर्डर कहते हैं, यानी कि कार्यालय आदेश है। ये ऑफिस ऑर्डर चार मार्च को जारी हुआ है। क्या है ये, इस ऑर्डर में क्या लिखा हुआ है ये आपके लिए मैं पढ़ देता हूँ। इसमें लिखा है कि in pursuance to the instructions content in headquarter DG BSF purse directorate recruitment section letter number twenty two oblique thirty six oblique result oblique constable GD two thousand eighteen oblique R oblique B S F oblique two zero two one oblique seven five zero two eight five, सात सौ पचास से सात सौ पचासी तक के लेटर्स, जो पैंतीस लेटर ये इशू हुए हैं, dated eleventh February two thousand twenty first and as approved by the competent authority, following board of officers are hereby detailed for identification of candidates, verification of documents and preparation of service book in respect of candidates of Tripura state who are provisionally selected for the post of Constable GD through SSC exam 2018 and accordingly offer of appointment has been issued to them by this recruitment authority with direction to report STC BSF Indore for male candidates and STC BSF Tekanpur for female candidates on 1st April 2021.
एक अप्रैल 2021 से आपके सभी जो बीएसएफ के हमारे साथी हैं उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी एक अप्रैल। अब देखिए सीआरपीएफ की जो ज्वाइनिंग आई उसमें 15 मार्च या उससे पहले कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन बीएसएफ में ऑन फर्स्ट अप्रैल लिखा हुआ है दोस्तों, पहली अप्रैल को आपको उपस्थित होना है वहाँ पे यदि आप बीएसएफ में सेलेक्ट हुए हैं तो। बोर्ड ऑफ ऑफिसर किस लिए बनाया गया है? बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स बनाया गया है कि जो आपकी सर्विस बुक प्रिपेयर होगी वो प्लस आपका वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का और आइडेंटिफिकेशन, पहचान होगी कैंडिडेट्स की। पहचान में आपको क्या पूछा जाएगा वो देखिए, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा यहाँ पे, लेकिन वहाँ पर आपकी फुल फ्लेज पहचान होगी, कोई फ्रॉड का कोई चांस ही नहीं है। और जो विद हेल्ड के जो हमारे साथी हैं उनको इसीलिए रोका गया है, फिंगर मिसमैच वाले जो साथी हैं उनका भी सॉल्यूशन अप्रैल के महीने में हो जाएगा। अब ये देखिए दोस्तों, ये क्या कहते हैं, board of composition of board, composition of board यानी क्या बोर्ड बैठेगा। तो ये जो है बोर्ड ऑफ बोर्ड जो है वो बनेगा वन टू आई सी या D C, one inspector G D, S I G D and one S I ministerial, A S I ministerial, sector headquarter B S F Panisagar from under command units. Sector headquarter B S F उनके अंडर में जो यूनिट है वहाँ से इतने लोग जो हैं, इतने ऑफिसर्स जो हैं वो आएंगे किसके लिए, identification of candidates, verification of documents. अब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होगा, education, caste, domicile certificate and other testimonials with original documents to be produced by candidates on arrival and preparation of service book in respect of 195 male candidates of Tripura state will report at STC BSF Indore. जो एसटीसी बीएसएफ इंदौर में जो साथी हमारे जाएंगे त्रिपुरा से, उनके लिए त्रिपुरा के बीएसएफ से ही ये बोर्ड भी आएगा और वो चेक करेगा एक अप्रैल को, उनके सब कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ चेक होंगे, वहाँ पे आइडेंटिफिकेशन होगा। तो ये सिर्फ एसटीसी बीएसएफ इंदौर में ही नहीं होगा, ये सभी जगह होगा, बीएसएफ का प्रोसीजर है ये। दूसरा क्या है यहाँ पे, दूसरा आप देख सकते हैं कि one two I C D C, one inspector G D, S I G D and one S I ministerial, A S I ministerial, sector headquarter BSF Teliamura from under command units. अब ये फीमेल कैंडिडेट्स हैं बत्तीस, उनके लिए ये कहाँ जाएंगे, ये जाएंगे एसटीसी बीएसएफ टेकनपुर। टेकनपुर भी मध्य प्रदेश में ही है दोस्तों, और टेकनपुर जो है वो जिसको बीएसएफ का मक्का कहा जाता है, बीएसएफ का मक्का, देखिए जैसे क्रिकेट का मक्का लॉर्ड्स को कहा जाता है, वैसे ही बॉर्डर मैन का जो बर्थ प्लेस है बीएसएफ के जो हमारे जो सीमा प्रहरी हैं उनकी जन्मभूमि जो है वो टेकनपुर है। यानी टेकनपुर के नाम से ही जो है बीएसएफ के जो हमारे अफसरान होते हैं, विशेष रूप से जो ऑफिसर्स जो हैं, उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि टेकनपुर जो है उसमें ही उन्होंने अपनी बेसिक ट्रेनिंग प्लस अपना कमांडो वो सब किया हुआ होता है। इसके अलावा हमारे बहुत सारे साथी बीएसएफ के खुशकिस्मत हैं कि जिनको टेकनपुर में ट्रेनिंग करने का मौका मिला है। जैसे ये बत्तीस हमारी फीमेल जो हैं कैंडिडेट्स, हमारी बहनें जो हैं त्रिपुरा से, उनको टेकनपुर जाने का मौका मिला है।
For assisting the B O office job knowing three head constable, constable G D. अब देखिए दोस्तों, एक बात मैं बताता हूँ आपको, इसमें मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। कुछ हमारे साथी ऐसे हैं जिनको कंप्यूटर आता है, कुछ हमारी बहनें जो हैं उन्होंने हमें मैसेज भी किया था कि सर मुझे कंप्यूटर आता है, मैं पहले ऑफिस में काम करती थी कंप्यूटर का, कंप्यूटर ऑपरेटर का, तो क्या मुझे ऑफिस में जॉब मिल सकता है? बिल्कुल मिल सकता है। देखिए जीडी वाले जो हैं साथी, उनको भी ऑफिस में लगाया जाता है। Will also be detailed by concerned sector headquarters to accompany board of officers to STC, BSF Indore and Tekanpur respectively. अब देखिए वहाँ जाना है उनको, आप पहुँचेंगे उससे पहले ही बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स पहुँच जाएगा। Extra man power if required by the board of officers to carry dossiers and stationery items up to STC may also be detailed from concerned sector headquarters. Detailed ministerial staff and GD staff will report this headquarter by 23rd March 2021 along with sufficient packing materials for collection of dossier of candidates, stationery items and computer and printers etc. देखिए दोस्तों, आप लोगों के लिए पहले से ही तैयारी हो रखी है। वहाँ पे आप लोग जाएंगे पहली अप्रैल को, लेकिन उससे पहले ही 23 मार्च को जो है स्टाफ जो है रवाना हो जाएगा, सब कुछ कंप्यूटर वगैरह सब लेकर। कहाँ से? त्रिपुरा से टेकनपुर और इंदौर के लिए। Detailed board of officers will report to concerned STC along with dossiers of candidates, blank service book, stationery items, computer and printer etcetera before 3 days of the date of arrival of candidates, that is 29th March 2021. 29 मार्च को आप लोग 1 अप्रैल को जाएंगे, 29 मार्च को बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स जो है वो पहले से पहुंच जाएगा आप लोगों के स्वागत करने के लिए, आपके डॉक्यूमेंट्स तैयार करने के लिए। Board of, of officers will ensure proper scrutiny of dossiers and if specimen of signature. अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक बात मैं आपको बता देता हूँ, specimen of signature, handwriting and left thumb impression in 10 different sheets available in dossier of candidates found suspected, same be intimated to this headquarter immediately. यानी किसी कैंडिडेट का यदि संदेहास्पद पाया जाता है, डाउटफुल पाया जाता है, तुरंत सूचना देना है। Board of officers will forward daily progress report to this headquarter as per following format: number of candidates allotted, joining of candidates, number of candidates reported, number of candidates not reported. ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है किसके लिए? हमारे उन साथियों के लिए जो सेलेक्ट नहीं हुए हैं। प्रिपरेशन ऑफ सर्विस बुक, तो प्रिपरेशन ऑफ सर्विस बुक तो उन्हीं की होगी जो रिपोर्ट कर देंगे, जो रिपोर्ट नहीं करेंगे उनका प्रिपरेशन ऑफ सर्विस बुक नहीं होगी। Board of officer will complete above formalities within 1 month, that is thirtieth April 2021।
30 अप्रैल तक वो पूरी फॉर्मेलिटी पूरी कर देंगे। ये पूरा सिग्नेचर है। अब यहाँ पर नीचे लिस्ट भी दिया है, किस किस को ये लेटर दिया है वो सब दिया है। ये यहाँ पर देखिए बीएसएफ वेबसाइट पर ये सब लोड हो गया। तो कुछ जो कानूनबाज होते हैं वो कई बार हमें पूछ लेते हैं कि आपके पास ये लेटर कहाँ से आया। ये भैया बीएसएफ की साइट पर दिया हुआ है, ये लेटर सार्वजनिक। और वैसे हमारे पास जो है बहुत सारे कैंडिडेट्स भेजते रहते हैं, बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं ऐसे जिनमें हम जुड़े हुए हैं, वायरल होते रहते हैं ऐसे लेटर्स, ऑफिस वाले भी आ जाते हैं कई बार। अब ये देखिए notice, recruitment for the post of constable GD in CAPF NIA SSF notice दिया है। On the basis of result declared by the SSC vide their letter number dated 21 January 2021 for recruitment of constable GD in Central Armed Police Forces, NIA, SSF and Rifleman GD in Assam Rifles examination 2018. The following candidates of Tripura state are provisionally selected for appointment to the post of constable GD. अब यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट जो बहनें हैं हमारी वो कहाँ जाएंगी, वो बीएसएफ के मक्का टेकनपुर में रिपोर्ट करेंगी। और जो हमारे भाई जो हैं वो कहाँ जाएंगे, अब इसमें देखिए नाम सबका दिया है, वो इंदौर जाएंगे। इंदौर भी CSWT Central School of Weapon and Tactics, जिसको कहते हैं कि जहाँ पे हमारे आईपीएस ऑफिसर्स जो हैं उनको भी शूटिंग स्किल सिखाई जाती है, उनका भी ट्रेनिंग होता है वहाँ पे। तो आप लोग बहुत खुशकिस्मत हैं कि हमारे त्रिपुरा के साथी जो जा रहे हैं इंदौर और बीएसएफ। अब इसमें देखिए दोस्तों, एक बात मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। Accordingly provisional offer of appointments have been issued to the candidates to report on first April 2021 at the venue subject to producing. अब सब्जेक्ट टू प्रोड्यूसिंग का मतलब क्या है कि आपको certificate related to relaxation in height और chest measurement as prescribed in Annexure 8 issued by authority competent, that is DM, SDM, Tehsildar, verification of domicile, caste and following court orders. यहाँ पर देखिए जो रिट याचिकाएं जो आप लोग लगाते हैं, हमारे साथी जो हैं रिट याचिकाएं लगाते हैं बहुत सारे, बहुत सारों को हमने भी एडवाइस किया, काफ़ी को एडवाइस किया कि रिट याचिका लगाओ, और खुशी की बात यह है कि वो जीत भी गए। मेडिकल वाले हमारे बहुत सारे साथी जो हैं वो जीत गए, बहुत खुशी हमें हुई उनकी। वो भी आपके साथ आएंगे लेकिन थोड़ा बाद में आएंगे वो। अब इसमें देखिए कौन कौन सी रिट याचिकाओं के अधीन ये रहेगा। 25/8/2020 को honourable high court of Orissa ने एक रिट याचिका में फैसला जो दिया उसमें 10 जुलाई 2020 को honourable high court of Bombay Nagpur bench, Jammu Kashmir high court, Madhya Pradesh high court, ये रिट याचिकाओं के अधीन ये अपॉइंटमेंट रहेगा। इसका मतलब ये है कि इन रिट याचिकाओं को जीतकर आने वाले जो कैंडिडेट हैं उनकी जगह जो अभी भर्ती हो गए, जो नीचे से घुसे हैं, यानी कि जो हमारे साथी फिट हो जाते हैं उस समय, तो जाहिर सी बात है कि जो अभी नीचे से सबसे लास्ट कैंडिडेट है या सबसे लास्ट से एक नंबर दो नंबर जो है उनका नंबर नहीं आता।
अब वो इनके साथी जो जीत गए केस वो आएंगे तो इनको हो सकता है कि वापस बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए, किनको जो नीचे से अटके हुए हैं। Appointment to the above post is further subject to the terms and conditions that candidates will be examined by medical officer to detect discover. ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही शानदार पॉइंट लिख दिया कि examination by medical, medical examination दोबारा से होगा। Disease, disability, accidental injury acquired during the intervening period of their initial medical examination and the date of joining and will be allowed to join only being found fit. यदि फिट पाए जाएंगे तभी ज्वाइनिंग होगी, अन्यथा घर वापस आ जाएंगे यदि फिट नहीं होंगे तो। Candidates will bring following original documents along with one set of photocopy of each duly attested by a gazetted officer for completing formal appointment formalities. Certificate of education, देखिए जो भी आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट है वो, एंड अदर टेक्निकल, टेक्निकल में आपके पास में आपने कंप्यूटर किया हो, आपने आईटीआई किया हो, आपने कुछ भी एक्स्ट्रा किया है, डिप्लोमा किया है, वो सब आप लेके जाएं। मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट, अब कुछ हमारे साथी ऐसे हैं जिनके मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक ही होती है किसी किसी राज्य में, वो एक लेकर जाएंगे। Character certificate from two gazetted officers, दो गजेटेड ऑफिसर से करेक्टर सर्टिफिकेट लेना है और करेक्टर सर्टिफिकेट जो होगा उसको काउंटर साइन भी करवाना होता है एसडीएम से। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपका, कास्ट सर्टिफिकेट, क्योंकि देखिए दोस्तों त्रिपुरा से जो है यदि आपको डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम हो गई, आपको वापस जाने के लिए कहा जाता है, आपका दस हज़ार रुपये आने जाने में खर्च हो जाएगा। Four copies of passport size, तो देखिए यहाँ पे four copies of passport size, copies of joint colour recent passport with spouse if married. देखिए जो हमारे साथी मैरिड हैं, जॉइंट अकाउंट किसके लिए, अभी जॉइंट अकाउंट के लिए भी मुझे पूछा था किसी ने कि जॉइंट अकाउंट क्या अनिवार्य है। जॉइंट अकाउंट उसी स्थिति में अनिवार्य है जब आप मैरिड हैं। यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आपके वो दो फोटोग्राफ आपको जॉइंट भी आपको लेने हैं, फैमिली आपकी वाइफ के साथ में या हस्बैंड के साथ में, जो यदि किसी बहन का अपॉइंटमेंट लेटर है तो चार कलर पासपोर्ट साइज़ आपको मैं बताता हूँ, आप कम से कम दस पंद्रह लेके जाइए, बीस तक लेके जाइए, बाद में भी ज़रूरत पड़ती है आपको वहाँ बनवाना नहीं पड़े। PAN card and Aadhaar card. Candidate must be in possession of permanent mobile number and permanent email ID. अब ये देखिए कुछ हमारे साथियों ने पूछा कि क्या मोबाइल रखने देंगे। मोबाइल तो ये फोर्स खुद ही कह रही है कि कैंडिडेट के पास में मोबाइल होना चाहिए, mobile number and email ID उसकी होनी चाहिए। Must be in possession of sufficient money to meet day to day. अब सफिशिएंट मनी इन्होंने नहीं लिखा है तो कम से कम भी देखिए आपके पास में दस से पंद्रह हज़ार रुपये जो है आपके पास में होने चाहिए।
सफिशिएंट मनी का मतलब ये है। Candidate must carry seasonal clothing as well as CVs, day to day personal use items and light bedding. Tekanpur और इंदौर में देखिए दोस्तों अभी सर्दी नहीं है, अप्रैल में आप जाएंगे वहाँ पे अप्रैल में लगभग गर्मी शुरू हो चुकी हैगी, तो आपको किसी कंबल वगैरह की ज़रूरत वहाँ पे नहीं होगी। हल्का आप ओढ़ने का और हल्का दरी और बिछाने का बेडशीट वगैरह ये सब आप प्रॉपर लेके जाएं। एक मॉस्केटो नेट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। मॉस्केटो नेट आपको वहाँ भी इशू किया जाता है, लेकिन आप इनिशियली यदि आपके पास होता है तो अच्छा रहता है। Saving bank account in candidates name be opened in the State Bank of India. अब ये देखिए, located in locality district and should be in possession of ATM card, chequebook and passbook, ये सब आपके पास में होना चाहिए। Certificate related to relaxation in height और चेस्ट मेजरमेंट एज डिस्क्राइब्ड, height का हो गया। अब देखिए एक पॉइंट जो मैंने आपके लिए छोड़ दिया था उसको जो है मैं यहाँ पे जो है आपको बता देता हूँ कि ये पॉइंट जो है कुछ हमारे साथी ऐसे हैं जिनके खिलाफ केस चल रहा है। In any case prosecuted against candidate in any court of law, देखिए किसी भी कोर्ट में, न्यायालय में आपके खिलाफ कोई केस पेंडिंग है, copy of orders passed by the court and if the case is still pending against them, copy of complete case documents. यदि केस का फैसला हो चुका है, आपके खिलाफ केस था, केस फैसला हो गया, तो आप फैसले की कॉपी आप लेकर जाएं, और यदि फैसला नहीं हुआ है, अभी पेंडिंग है, तो आप उससे रिलेटेड जो भी पेपर्स हैं वो आप लेके जाएं, क्योंकि केस की जानकारी आप छुपा नहीं सकते हैं। यदि आपने छुपाई तो आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। अब टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा, उसके बारे में लिख दिया। ऑफर ऑफ, अब देखिए subject to offer of appointment, subject to, ये B S F act and rules हो गया है। बी एस एफ एक्ट के अधीन आप रहेंगे, जिसमें क्या है, एक्ट, एक्ट क्या है कि बी एस एफ की वर्दी 1 अप्रैल को आप वहां चले जाते हैं, उसके बाद में आप बी एस एफ कानून के प्रावधानों के अधीन हो जाते हैं, वो कानून आपके ऊपर लागू होता है। उस कानून में क्या-क्या होता है वो भी आपको बताएंगे, अलग से वीडियोस बना के बताएंगे। उस कानून में क्या सज़ा दी जा सकती है वो भी बताएंगे, और सज़ा क्यों दी जाती है वो भी बताएंगे। अब appointment being transferable service candidates shall be liable to serve in any part of India और एब्रोड। देखिए एब्रोड, कुछ हमारे साथी पूछते हैं क्या बीएसएफ में विदेश जाने का मौका मिलता है? <laughs> खूब मौका मिलता है दोस्तों आपको विदेश जाने का। बीएसएफ में सबसे ज़्यादा मौका विदेश जाने को मिलता है सभी फोर्सेस में। कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बॉर्डर पर तो, बांग्लादेश बॉर्डर पर तो आप दिन में कई बार भी ऐसा होता है कि आप विदेश चले जाते हैं, बांग्लादेश चले जाते हैं। पाकिस्तान बॉर्डर पे आपकी ड्यूटी होती है तो जब फ्लैग मीटिंग वगैरह होती है उसमें आप फ्लैग मीटिंग भी पाकिस्तान के एरिया में है या हमारे एरिया में है उस पर डिपेंड करता है, या <clears throat> कहाँ है, बॉर्डर पर भी है तो भी जाने का मौका एक दूसरे को मिलता है वहाँ पे।
इसके अलावा विदेश में ड्यूटी करने का जो मौका मिलता है उसके बारे में आपको बताता हूँ कि जो हमारी एम्बेसी हैं, दूतावास जो हैं, उसमें विदेश मंत्रालय में प्रतिनियुक्ति डेपुटेशन पर हमारे कांस्टेबल लेवल के जो हैं रैंक के ऑफिसर वो जाते हैं, तो वो सभी को मौका मिलता है। लेकिन जो श्रीलंका कोलंबो में जो हमारा दूतावास है उसकी सुरक्षा बीएसएफ करती है, तो वो सभी फोर्सेस को बांटा हुआ है। अफगानिस्तान काबुल में जो हमारा एम्बेसी है उसको सुरक्षा आईटीबीपी करती है, उसकी भी पहले बीएसएफ उसकी सुरक्षा करती थी, लेकिन वो बीएसएफ से लेके उसको आईटीबीपी को दे दिया। इराक में जो हमारा एम्बेसी है बगदाद में, उसकी सुरक्षा सीआरपीएफ करती है। लीबिया में जो हमारा एम्बेसी है उसकी सुरक्षा सीआरपीएफ करती है। तो ये सब देखिए अलग अलग फोर्सेस को बांटा हुआ है, लेकिन विदेश जाने का जो मौका है वो बीएसएफ में ज़्यादा मिलता है। अब पूरा डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दिया गया है, यहाँ पे सब चीज़ बता दिया गया है। डिफाइंड कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन सिस्टम जो है वो पेंशन आपका पुरानी पेंशन स्कीम। अब देखिए दोस्तों एक बात जो है यहाँ पर जो लिखी हुई है बहुत शानदार है कि 10 नंबर का जो पॉइंट है वो किनके काम का है, हमारे उन साथियों के काम का है जो सेलेक्ट नहीं हुए, जो इंतज़ार कर रहे हैं कि अब क्या होगा। If candidate fail to join at above mentioned address on, यदि एक तारीख को आप नहीं पहुंचते हैं, the offer of appointment sent to them will stand cancelled automatically. यानी ऑटोमेटिकली लिख दिया है इसमें कि एक तारीख को आप नहीं जाएंगे तो आप दो को, तीन को, चार को जाते हैं, आपका स्वागत नहीं किया जाएगा, आपको गेट से ही रवाना कर दिया जाएगा कि एक तारीख को आना है, एक को क्यों नहीं आए, अब आपको जस्टिफाई करना होगा क्यों नहीं आए। आप कहते हैं मैं बीमार हो गया था तो मेडिकल के पेपर्स देने पड़ेंगे आपको, या आप कहते हैं मेरी ट्रेन लेट होगी तो स्टेशन मास्टर से आपको लिखवाना पड़ेगा कि ये ट्रेन जो है ग्वालियर इतने समय पे पहुंचनी थी लेकिन इतनी लेट हो गई। जो भी आपका रीज़न होगा जस्टिफाई करना होगा, अन्यथा आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी। तो ज्वाइनिंग करनी है, वर्दी मिल चुकी है आपको, अब बस जाके आपको वहाँ पर पहनना है उसे। और जिस दिन जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, या मैं सब्सक्राइबर नहीं कहता, मैं तो स्टूडेंट्स कहता हूँ सभी को कि आप वर्दी पहने, पहले दिन वर्दी पहन के एक फ़ोटो मुझे ज़रूर भेजना। देखिए दोस्तों मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि जब मैं मेरे स्टूडेंट्स को वर्दी पहने हुए देखता हूँ तो मुझे एक पिक ज़रूर भेजना। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपका भी कोई पॉइंट है हमारे साथ डिस्कस आप करना चाहते हैं तो देखिए आप व्हाट्सएप डिस्कस आधी रात में भी करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको रिप्लाई करते हैं। आप लोगों की एक शिकायत होती है कि हम कॉल अटेंड नहीं करते, यदि सबके कॉल अटेंड करेंगे तो हम अपना काम नहीं कर पाएंगे। कॉल पर बात करनी है, फिफ्टी रुपीज़ उसका चार्ज है, वो पे करके आप कॉल पर डिस्कस कर सकते हैं जो भी मैटर आपको करना है। बिल्कुल हमारे अब इसमें भी कुछ लोग प्रोपेगेंडा करते हैं कि आप कमाई करने के लिए ये सब चलाते हो।
देखिए दोस्तों, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि पैसा ही सब कुछ नहीं है, मैं सहमत हूँ इस बात से, लेकिन बिना पैसे के भी कुछ नहीं है। इसलिए ये फिफ्टी रुपीज़ जो है इसलिए रखा कि बहुत सारे फालतू कॉल हमारे पास आते थे, एक से एक फालतू कॉल आते थे, उनको रोकने के लिए हमने ये सब हमें करना पड़ा, क्योंकि सब के हम अटेंड नहीं कर सकते। जेन्युइन पॉइंट आप डिस्कस करना चाहते हैं, बिल्कुल आपका स्वागत है। आप जो नीचे हमारा डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है, या मैं यहाँ बता देता हूँ आपको नंबर, इस नंबर पर आप पे करके फिफ्टी रुपीज़ स्क्रीनशॉट शेयर कीजिए। आपके पास में कॉल हमारे टाइम के अकॉर्डिंग आ जाएगा, तुरंत कॉल नहीं आएगा, हमारे टाइम के अकॉर्डिंग आएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और यदि आपका भी कोई पॉइंट है, जेन्युइन पॉइंट, आप बिल्कुल डिस्कस करें। तो अब दोस्तों, जिन साथियों को वर्दी मिल गई है उनको फिर हम मुबारकबाद देते हैं, शुभकामनाएं देते हैं। जिनको नहीं मिली है उनको हम हौसला देते हैं और ये कहना चाहते हैं कि हारना नहीं है, हताश नहीं होना है। ये नहीं मिला तो और मिलेगा, लेकिन मिलेगी ज़रूर यदि आप ठान लेते हैं तो। जय हिंद।